1 जनवरी 2024 से आपके सभी UPI ID और Gmail account बंद हो जाएगा। जी हाँ, सही सुना आपने। अगर आप एक छोटा सा काम नहीं करते हैं तो आपकी सभी UPI ID जो भी होंगी और आपका Gmail account बंद हो जाएगा। आज के समय में बगैर Gmail account के मोबाइल चलता नहीं है, एंड्रॉयड आपको मालूम ही होगा। और हर किसी के फ़ोन में पेमेंट ऐप भी होती है कोई ना कोई, वो चाहे फ़ोन पे हुआ या गूगल पे हुआ या फिर पेटीएम हुआ या फिर अन्य कोई ऐप होती है, बहुत सारी UPI app हैं, तो कोई ना कोई तो आपके फ़ोन में यकीनन होगी ही होगी और उसका यूज़ आप करते ही होंगे। और कुछ लोग होते हैं जो कि कई ऐप्स एक साथ रखते हैं, 3-4 भी रखते हैं। तो ऐसे में कहीं ऐसा ना हो कि आपकी UPI ID बंद हो जाए, उसके बाद आप उसमें पेमेंट ना कर पाएँ। तो क्या है पूरी जानकारी और कैसे आप बचा सकते हैं कि आपकी UPI ID बंद ना हो और आपका Gmail account बंद ना हो, तो उसके लिए वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं पूरा प्रोसेस बताने जा रहा हूँ कि आखिर नियम क्या है और क्यों ऐसा हो रहा है और इससे कैसे आप बच सकते हैं। पर उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट करके जरूर रखिएगा, क्योंकि इस चैनल पर मैं इस तरीके की जानकारियाँ लाता रहता हूँ जो कि आपके कहीं ना कहीं बहुत काम आने वाली होती हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, UPI ID के लिए NPCI की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें बताया गया है कि अगर आप अपनी UPI ID को बहुत दिनों से यूज नहीं करते हैं तो वो आपकी UPI ID जो होगी वो बंद कर दी जाएगी, डिसेबल हो जाएगी। और बहुत दिनों में जो टाइम लिमिट दी गई है वो 1 साल की है। जी हाँ, अगर आप पिछले 1 साल से अपनी UPI ID में कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं करते हैं तो आपकी UPI ID बंद हो जाएगी। जैसे कि कई लोग होते हैं अपना एक फ़ोन में कई ऐप्स रखते हैं, जैसे कि हो गया फ़ोन पे हो गया, पेटीएम हो गया, गूगल पे हो गया, अमेजॉन पे हो गया, कई ऐप्स को रखते हैं। अब हालांकि हर ऐप तो बार बार यूज होती नहीं है, ट्रांजैक्शन भी करते हैं तो कई बार होता है कि एक ही ऐप से करते हैं, बाकी हमारे फ़ोन में एक्स्ट्रा पड़ी रहती है, तो वो बंद हो जाएंगी। अगर आपका 1 साल से ज़्यादा हो जा रहा है, आपने कोई भी ट्रांजेक्शन नहीं किया होगा, तो वो UPI ID आपकी बंद हो जाएगी। और ऐसे में अगर आपको इस चीज़ का ध्यान नहीं है कि आपकी UPI ID बंद हो गई है और अगर उस पर आप कहीं से पेमेंट मंगवाते हैं तो कहीं ना कहीं आपको परेशानी हो सकती है, या तो पेमेंट आएगी नहीं या फिर कहीं ना कहीं पेंडिंग में हो सकती है। तो इस परेशानी से बचने के लिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि या तो आप एक्स्ट्रा UPI ID चलाएँ ना, अगर चला रहे हैं तो उसको एक्टिवेट रखना ज़रूरी है। तो एक्टिवेट रखेंगे कैसे, तो उसके लिए जैसा कि NPCI का जो नोटिफिकेशन है उसमें बताया गया है कि 1 साल से ज़्यादा अगर हो जाता है आप यूज़ नहीं करते हैं तो वो बंद कर दी जाएगी। मतलब कि 1 साल के अंदर में आपका ट्रांजेक्शन होना ज़रूरी है। तो अगर आप कई ऐप्स रखते हैं और सब में ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं करते हैं तो आपको एक एक बार सभी में ज़्यादा नहीं तो 10-5 रुपये ही अपने दूसरे दूसरे अकाउंट में भेज लेना है, या फिर किसी फ्रेंड के पास भेज के वापस ले सकते हैं। यानी किसी न किसी बहाने से आपको अपना UPI ID activate करना है। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपको कोई ना कोई ट्रांजेक्शन कर लेना है ताकि आपकी UPI ID बंद ना हो। अब बात करते हैं Gmail account की। तो गूगल ने भी एक ऐसा ही नोटिफिकेशन जारी किया है कि 1 जनवरी 2024 से आपका Gmail account बंद हो जाएगा।
पर ऐसा नहीं है कि सबका हो जाएगा। जो बहुत दिनों से यूज़ नहीं कर रहे हैं, जैसे कि लोग होते हैं अपना जीमेल आईडी बना लिया और उसको यूज नहीं कर रहे हैं और बना के भूल गए, या फिर कई बार होता है कि उसमें हमारा कोई इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट होता है या फिर फ़ोटोज़ वगैरह होते हैं, हमें अपना पासवर्ड भी याद है, जीमेल आईडी भी याद है, बट उसको लॉगिन करके नहीं रखा हुआ है या फिर यूज़ नहीं करते हैं, सोचते हैं चलो जब ज़रूरत होगी तब लॉगिन कर लेंगे। तो ध्यान रखना है कि आपको उसको लॉगिन करके रखना है, वरना आपका जीमेल आईडी बंद हो जाएगा, आपका Gmail account बंद हो जाएगा। और इसकी जो टाइम लिमिट है वो 2 साल की है। अगर 2 साल के अंदर में आप अपना Gmail account को यूज़ नहीं करते हैं, आपकी जो ईमेल आईडी होती है उसको यूज़ नहीं करते हैं, तो वो बंद हो जाएगी। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है। अगर आपकी ऐसी कोई जीमेल आईडी है जो कि आप बहुत दिनों से यूज़ नहीं कर रहे हैं तो उसको एक बार यूज़ कर लें, लॉगिन कर लें फ़ोन में, और लॉगिन है तो एक बार उससे यूट्यूब चला लें, या फिर कोई भी जो गूगल की ऐप होती है, चाहे वो गूगल फ़ोटो हो गया, ड्राइव हो गया, कोई भी ऐप हो गई, कहीं ना कहीं से आपको अपना जीमेल आईडी एक्टिव कर लेना है, यूज़ कर लेना है। तो इन चीज़ों का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आप थोड़ी सी भी गलती करते हैं तो आपकी ये आईडी बंद हो सकती है और समय भी ज़्यादा नहीं रह गया है, बस 2-3 दिनों का समय है। तो इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है और अपना UPI ID और जीमेल आईडी को बचाने के लिए जो मैंने बताया है वो काम ज़रूर कर लेना है। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और दोस्तों में शेयर भी करिएगा ताकि सबको ये जानकारी मिल सके और सभी इस समस्या से बच सकें। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।